यहलों स्वेंट वेलकम तु तैंथ क्लास टॉतोरियल तोड़े वीविल डिसकुस अबाऊट एसे बेस एंड सॉल्ट यंद वीविल टेक सम एक्जामपल ऑफ एसे बेस एंड सॉल्ट फॉम डेली यूजस देखिए सबसे पहले मारे पास क्या है एसे डेली यूजस में अगर कौन से एसे इसमें प्रेजन्ट होता है सिट्रिक एसेड और हम यूजस करते हैं विनेगर को विनेगर मोस्टली यूजस किया जाता है विनेगर को पिकल में इसमें कौन से एसेड प्रेजन्ट होता है हमारे पास इथेनोयक एसेड कॉमन नेम है इसका ऐसे टिक ऐसे क्लियर बेस की कुछ एक्जाम्पल्स लेते हैं डेली लाइब में से बेस रेकिए जैसे बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा भी यूज किया जाता है फूड में फूड को जल्दी बेक करने के लिए पकाने के लिए बेकिंग के लिए यूज करते हैं बेकिंग सोडा को ब्रेड वगेरा में यूज किया जाता है बेकिंग सोडा में हमारे पास क्या प्रेजेंट है सोडियम हाइड्रोजन कार्वोनेट क्लियर और ले सकते हमें एक्जामपल सोप की ले सकते हैं वह भी क्या है अमारे पास बेस है एंड लास्ट इसल्ट सॉल्ट में हम किसकी एक्जामपल ले सकते हैं सीम्पल कॉमन सॉल्ट जो हम डेली लाइफ में क्या करते हैं यूज करते हैं जिसका फॉर्मला है एंड एसी एल सोडियम क्लोराइट क्लियर क्या है मारे पास कॉमन और सॉल्ट वी बोल देती है कलियर इसको भी मेरे पास किसमें यूज किया जाता है फोड में यूज किया जाता है एंड इस ऑल्सो यूज तू परजर्व पिकल और एक्जामपल ले सकते हैं सॉल्ट की के से यल पोटाशियम कॉल्राइड नेक्स देखिए आगे हम एसीड बेस और सौट के बारे में थोड़ा और डिटेल में स्टडी करते हैं कैसे हम पता लगा सकते हैं यह मरपस एसीड है बेस है जब फिर सौल्ट है फर्स्ली वी वी डिसकस अबाउट एसीड फर्स्ली एसीड एसीड देखिए एसीड के बारे में कैसे बता लगा सकते हैं यह मरपस एसीड है इस फूर में एसीड प्रेजेंट है जाफिर बेस प्रेजेंट है जाफिर सौल्ट प्रेजेंट है फर्सली एसीड और बेस के बारे में discuss करते हैं अगर मारे पास एससे प्रेजन्ट है तो उसका टेस्ट का वोगा सोर उस singular का महरे पास एपूर्ड़ का टेस्ट का सोर मेरे पास Anna के प्रेजन्ट है उसुर्ट का मारे पास टेस्ट क्या होगा बिटर, özid कि अज़े सोड ऐसकते हम विनेगर के लीथि हमने विनेगर मैं मैं बेकिंग सोडा बेस में किसकी बि मैं रहुं मैं कि अब यह तो हम आपस जैसे लामन विनेगर है इसको तो हम टेस्ट करके बता सकते है यह मरबा सॉरीं सोरें टेस्ट यह बेकिंग इस टेस्ट हमारे पास क्या है बेस है विकॉस पितर इंट इस डू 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 तो देस वी कं से धिस दिस यहां पर लेमन और विनेगर बेकिंग सोडा के बारे में तो हम टेस्ट के शिथे हूआ यह मरपस बेस है बट ओल और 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 अधिकर अधिकर इन दोन अधियों प्रीष नहीं है तो हम उसे टेस्ट लिटी साथे लगाएंगे तो हांट क्या होगा उस इट में हम नहीं बता सकते टेस्ट के थुट तो हमें इसको pilgrimage करने के लिए एक और मेड़्स ही आप इस इंडिकेटर्स किसके थूँ फाइंड कर सकते हैं इंडिकेटर्स के थूँ इसे क्या बोलते हैं हम एसे बेस इंडिकेटर्स इंडिकेटर्स आया है वर्ड हमारे पास इंडिक्यर से जिसका मीन क्या है RAIN MEAN MINE IS INDICATE करना हमें पहठान करवाना क्या है हमारे पास है जिसके बारे में हम डिरेक्ट से के त्रूर नहीं पता कर सकते यह acid है जब बेस है उसके बारे में किसके त्रूर में पता चली मेंар पता चलेगा उसके बारे में proper बताना, भी मर्वास acid है, यह हमारे अधीर, यहाँ फिर, बेस है, clear, अब indicators आगे, Leo while ने आधीकेटर ने हमें बता दिया, वह मर्वास acid है, जब बेस है, बताएंगे कैसे किस प्रॉपरटी से, वो हमारे पास color, पता है जब भी हम इंडिकेटर पर क्या करेंगे आसे डालेंगे तो इंडीकेटर का मुण क्या हो जाएगा, कलर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा जहां फेर कलर के तहों फिर ओर जए जो जाएगा हमारे पास चेंज हो जाएगी फॉर्साइज नैचुलर ईंडिकेटर्स सेके में Pennsylvania synthetic indicators natural means जो मारे पास ने जरल हमसे होते हैं आप से होते हैं नेक्स एक लेटमस पेपर आ गया रिप्रसा फटाइप के होता हैाघ एक है ब्लूँ लिटमेस पर होता है कि आप कैसे पाता चलेगा हमारे पास कौन, सा acid है काॉन सा base है माल लिजे हमने acid ले लिया थोड़ा सा acid ले लिया जो कोई भी acid ले लिया रेड लिटमस पे डाला और blue पे बें डाला अगर हमारे पास acid होगा तो blue का color red में change हो जाएगा अगर हमारे पास base है माल लिजे बेस का color बेज किस पर रियक्ट करेगा रेड लिटमस पर रेड का कलर किस में चेंज कर देगा हमारे पास ब्लू में इसलिए यहां पर तो दोनों याद रखिए ए बी आर ए बी आर मेंज एसे एसे टर्न हो रहा है ठीक है टर्न ब्लू टू रेड बी आर बी मेंज बेस टर्न रेड टू बल्यू बास समझ में आगी अगर तो एसे डोगा वो ब्लू लिटमस पेपर पर रियक्ट करेगा ब्लू को किस में चेंज कर देगा रेड में चेंज कर देगा माली जी ऐसे क्लियर अगर हमारे पास बेस है हमारे पास तो रेड को किस में चेंज कर देगा ब्लू में क्लियर नेक्स्ट इस टर्मरीक टर्मरीक क्या है यह भी मारे पास नैचुरल है नैचुरल इंडिकेटर ह ये भी मारे पास इसके त्रियू भी हम पता लगा सकते हैं कौन सा एसिड है कौन सा बेस है clear देखिए कलर क्या होता है इसका yellow मालीजे हमने acid को react करवाया अगर वो acid है acid के लिए इसका color yellow ही रहेगा change नहीं होगा clear yellow रहेगा अगर मारे पास बेस है तो रियक्ट करने के बाद उसका color क्या हो जाएगा red बाद समझ में आगी clear टेमरीक में के साथ भी हम पता लगा सकते हैं कौन सा हमारे पास acid है कौन सा हमारे पास base बेस है clear next is red cabbage red cabbage leaves red cabbage leaves के साथ भी हम पता लगा सकते हैं अगर उसका color red ही रह रहा है means red ही रहा रियक्ट करने के बाद it means वह acid है अगर red से color change होके हमारे पास green color आ गया तो means वह क्या है base है next मैं table के साथ table बनाके रिपर्जेंट करती हूं next एक है table में first is litmus second red cabbage leaves third is turmeric इनका color देखिए लिटमस का purple वैसे तो हमने लिटमस की टाइप स्वी डिसकस कर लिए purple एंड रेड़ के विसका रैट टर्मरी का मारे पास yellow clear अगर acid है मारे पास तो उसका color क्या हो जाएगा रेड हो जाएगा अगर बेस है तो blue हो जाएगा अगर हम रेड़ cabbage leaves ले रहे हैं उसका natural color रेड है तो अगर acid है तो color red ही रहेगा अगर मारे पास बेस है तो उसका color क्या हो जाएगा change हो के green next is turmeric powder natural color yellow एंड अगर मां हम उस पे acid डाल रहे हैं तो उसका color yellow ही रहेगा अगर हम बेस डाल रहे हैं तो उसका color क्या हो जाएगा हमारे पास red सो हम तीनों से investigate कर सकते हैं कौन सा हमारे पास acid है कौन सा हमारे पास base है without tasting clear this synthetic indicator synthetic indicators के मारे पास two types होती है एक हमारे पास phenethylene phenethylene second है मारे पास methyl orange देखिए इसका color होता है मारे पास यह तो है colorless कि इसका कोई color नहीं है इसका हमारे पास color orange clear अब हम देखेंगे अगर हमारे पास acid है तो इसका color change क्या होगा अगर बेस है तो इसका color change क्या होगा same in methyl orange देखेंगे clear अगर मारे पास phenethylene है तो अगर इसमें हम acid डालेंगे तो इसका color क्या रहेगा same रहेगा same color रहे है means acid है बात समझ में आई phenethylene पे हमने क्या किया कुछ drops acid की डाली अगर उसका color क्या रहे है मरे पास same है तो मरे पास क्या है acid present है अगर उसका color change होके pink हो रहा है क्या color आ गया मरे पास pink it means मरे पास क्या present है base present clear अब मिथाईल ओरेंज में देखते हैं अगर acid हुआ तो मिथाईल ओरेंज का color pink हो जाएगा अगर क्या है हमारे पास acid present है अगर हमारे पास base present है तो इसका color क्या हो जाएगा yellow base के लिए color change क्या आएगा हमारे पास yellow natural इंडिकेटर और synthetic इंडिकेटर से हम पता लगा सकते हैं कौन सा हमारे पास acid है कौन सा हमारे पास क्या है base नेक्स देखिए olfactory इंडिकेटर्स olfactory इंडिकेटर्स का मतलब है हमारे पास order order के दिए हम पता लगा सकते हैं मारे पास acid प्रेजेंट है जा फिर मारे पास base प्रेजेंट है order का मतलब smell इंडिकेटर में जब भी हम acid और base add करेंगे तो हमें उसकी अगर smell change हो रही है जा फिर नहीं चेंज हो रही है उसके त्रियों हम पता लगा लगा लेंगे भी यह मारे पास acid है जा फिर मारे पास क्या है base natural olfactory इंडिकेटर्स देखिए कौन से होते हैं फॉस्ट इस अनियन अनियन जूस इस सेकंड़ी हम क्लोव ओयल ले सकते हैं लॉंक का तेल क्लियर अब देखिए हमने पहले अनियन से इन्वेस्टिकेशन करनी है हमारे पास acid है जाओ फिर मारे पास base है अगर हमारे पास acid होगा तो उसकी smell क्या रहेगी same same order रहेगा clear same order है तो मारे पास क्या है acid अगर change होके उसकी smell और जादा strong हो सकती है that can't be detected it means base is present बास समझ में आई अगर उसकी smell क्या हो रही है change हो रही है में जिसे हम डिटेक्टर नहीं कर सकते हैं तो मारे पास क्या है बेस है अगर सेम रहे है अनियन जैसी तो मारे पास क्या है प्रेशन प्रेशन हो प्रेशन है इसेडे क्लोब क्लोब जैसे प्रेशन कर सकते हैं अगर उसकी smell तो मारे पास क्या है अगर चैंज हो रही है चेंज हो रही है यह चान्ट वी डिटेक्टेट तो मुष्ण क्या प्रेजेंट बैस सो और इंडिकेटर्स के तुर और लिटमस पेपर टेमिलिक पाउडर के तुरू मुझा पता लगा सकते हैं कौन सा हमारे पास अचेड है कौन सा हमारे पास बेस है नेक्स्ट ट्रटोरियल में हम बात करेंगे एसेड बेस और सॉल्ट की नेक्स्ट प्रॉपर्टीज